नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AB TECH में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT भर्ती 2021 की नियुक्ति प्रक्रिया के बारे में। जब से TGT PGT की परीक्षाएं संपन्न हुई हैं तब से लगातार अब लोगों द्वारा कमेंट के माध्यम से पूछा जा रहा है कि सर TGT PGT 2021 भर्ती की आगे की क्या प्रक्रिया होगी, कैसे यहाँ पर ज्वाइनिंग वगैरह होती है, कैसे यहाँ पर सैलरी मिलती है, क्या पूरा प्रोसेस रहता है, ज्वाइनिंग से सैलरी के बीच में कितना टाइम लग जाता है, कितने बाद महीने बाद सैलरी मिलती है, सारी चीज़ें। तो जो अभ्यर्थी ये सारी चीज़ें जानते हैं ऑलरेडी, जो ऑलरेडी पहले एक दो भर्तियों में अपीयर हो चुके हैं, उनको सारा कुछ मालूम है, तो वो वीडियो को स्किप कर दीजिएगा, आगे मत देखिएगा, क्योंकि आपके इन्फॉर्मेशन संबंधित कोई भी यहाँ पर जानकारी नहीं मिलेगी। लेकिन जो नए अभ्यर्थी हैं जिनको कुछ भी नहीं मालूम है, वो ये वीडियो को पूरा देखिएगा। ये वीडियो जो है नए अभ्यर्थियों को ध्यान में रख करके बनाया जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पर टीजीटी के बारे में। आप लोग जानते हैं टीजीटी भर्ती 2021 की प्रक्रिया जो है पिछली भर्तियों की अपेक्षा काफ़ी कुछ चेंज इसमें आए। पहली बात ये चेंज है यहाँ पर कि TGT 2021 में जो है कि आपकी कोई भी अब इंटरव्यू नहीं होगा, सीधा सीधा लिखित परीक्षा के आधार पर ही आपका यहाँ पर सिलेक्शन होना है। तो जल्द ही टीजीटी की संशोधित उत्तर कुंजी आ जाएगी और इसके बाद आपका जो फाइनल रिजल्ट है यानी जो रिटर्न का रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। तो जैसे रिटर्न का रिजल्ट आता है उसी के साथ साथ एक कट ऑफ भी जारी हो जाएगा कि इस कट ऑफ वाले अभ्यर्थी जो भी इसके कट ऑफ के ऊपर रहेंगे उनका चयन किया गया और जो इस कट ऑफ के नीचे रहेंगे उनका चयन नहीं हो पाएगा। वैकेंसियों के सापेक्ष में जो है रिटर्न का एग्जाम रिजल्ट जारी होगा और यहाँ पर कोई भी जो है देखा जाए तो एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन का भारांक आपको नहीं मिलना है, पीजीटी में ही भारांक मिलना है, टीजीटी में नहीं मिलना है। तो सीधा सीधा आप उत्तर कुंजी के बाद जो है आपका फाइनल रिजल्ट आएगा और इसके साथ कट ऑफ जारी हो जाएगी। जैसे आपका रिजल्ट आ जाता है उसके बाद आगे की क्या प्रक्रिया होगी उसको आप लोग समझ लो, ठीक है। तो कट ऑफ जारी होने के बाद ये क्लियर हो जाएगा अभ्यर्थियों को किनका किनका वो यहाँ पर जो है चयन हुआ है, किनका किनका नहीं हुआ है। तो जिसका भी चयन होगा उन अभ्यर्थियों को एक बार फिर से कॉलेज चॉइस के लिए बुलाया जाएगा। आप लोगों को कहाँ कहाँ कॉलेज लेना है उसके लिए ऑनलाइन ही वेबसाइट पर ही आपको कॉलेज चॉइस का जो आवेदन करना होगा। एक अभ्यर्थी I think अधिकतम पाँच कॉलेज चॉइस की जो है वो वरीयता दे सकता है। तो उसमें से वेबसाइट पर आपको लॉगिन पोर्टल में आपको जा कर के वहाँ पर कॉलेज चॉइस करनी होगी और उसी में से आपको जो वरिष्ठता सूची बनेगी उसी के आधार पर ही आप लोगों को कॉलेज मिलेंगे। आपको बता दें कि कॉलेज आप कोई भी चॉइस कर सकते हैं, लेकिन जो चयन बोर्ड है वो आपको कॉलेज वही देगा जो आपकी मेरिट के हिसाब से होगा। यानी सपोज करो जिसके सबसे ज़्यादा नंबर है उसने जो भी कॉलेज लेना चाहता है वो उसको उसके पसंद कॉलेज मिल जाएगा। उसके बाद सेकंड जो कैंडिडेट है टॉप से उसको उसके पसंद का मिल जाएगा। इस तरीके से टॉप से बॉटम तक जो भी मेरिट बनेगी, ठीक है, उसमें टॉप से बॉटम ही कॉलेज चॉइस जो कॉलेज है वो आवंटित किए जाएंगे। तो अगर आपका मेरिट अच्छा है, आपकी रैंक अच्छी है, तो आपका जो है आपको पसंद का कॉलेज मिल जाएगा। जो लोग जिनके मेरिट लो है उनको हो सकता है पसंद का कॉलेज ना मिले, कहीं दूर के इलाकों में भेज दिया जाए कॉलेज की उपस्थिति के अनुसार, ठीक है। तो ये तो बात हो गई टीजीटी के बारे में। अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं पीजीटी के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे अब आगे ज्वाइनिंग प्रक्रिया के बारे में। तो अभी पीजीटी में क्या है कि पीजीटी का अभी रिटर्न का एग्जाम रिजल्ट जारी होगा, ठीक है। रिटर्न एग्जाम रिजल्ट जब जारी होगा तो उसमें ये बता दिया जाएगा किन किन अभ्यर्थियों को जो इंटरव्यू के लिए बुलाया गया है, ठीक है। इंटरव्यू के लिए जो अभ्यर्थी होंगे वैकेंसी के सापेक्ष में तीन गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाता है। जैसे सपोज करो किसी विषय में पचास वैकेंसी है तो उस विषय में डेढ़ सौ अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। कुल मिलाकर के देखा जाए तो सभी विषयों में पच्चीस सौ पंचानवे वैकेंसी है, ठीक है। लगभग इसको हम राउंड अप में छः सौ मान, छब्बीस सौ मान लेते हैं, तो लगभग लगभग आपका सात हज़ार आठ सौ कैंडिडेट जो पीजीटी में इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे वैकेंसी के सापेक्ष में तीन गुना, ठीक है। इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के बाद आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। फाइनल मेरिट में आपके रिटर्न एग्जाम के नंबर, इसके बाद इंटरव्यू के नंबर, इसके बाद एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन के नंबर ये आपको दिए जाएंगे। जो तदर्थ शिक्षक उनको बारांग वगैरह भी दिया जाएगा। उसके बाद फिर फाइनल मेरिट बनेगी। फाइनल मेरिट जो बनेगी पाँच सौ के हिसाब से बनेगी आपकी, ठीक है। उसके बाद जब फाइनल मेरिट पाँच सौ के हिसाब से बन जाएगी तब फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। फाइनल रिजल्ट जारी करते समय जो है आपके मार्क्स भी जारी किए जाएंगे और जो है एक कट ऑफ भी जारी किए जाएंगे कि इस कट ऑफ के ऊपर जो भी अभ्यर्थी उनका चयन हो गया है, इस कट ऑफ के नीचे जितने भी अभ्यर्थी उनका चयन नहीं हुआ है। तो जिनका जो कट ऑफ है से ऊपर जो अभ्यर्थी रहेंगे जिनका चयन हो जाएगा उनको जो है कॉलेज चॉइस करना पड़ेगा। हालांकि कॉलेज चॉइस आपको इंटरव्यू के टाइम भी करवाई जाएगी, ठीक है। तो फाइनली एक बार कॉलेज चॉइस हो सकता है आपको और दोबारा से करवाई जाए, क्योंकि बहुत से ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जो रिजर्व कैटेगरी में फॉर्म डालते हैं लेकिन उनका चयन अनारक्षित में हो जाता है। तो उस केस में जो रिजर्व कैटेगरी के छात्र हैं उनसे दोबारा कॉलेज चॉइस करवाई जाती है, ठीक है। तो कॉलेज चॉइस में भी आपको यहाँ पर जो पांच कॉलेज होंगे उनका विकल्प आपको देना होगा यहाँ पर, या फिर समय के अनुसार इसमें ज़्यादा कॉलेज के भी विकल्प आपसे लिए जा सकते हैं। रैंक के अनुसार ही आपको कॉलेज आवंटित किया जाएगा। अब जैसे ही आपका कॉलेज आवंटन हो गया तो उसको पैनल बोलते हैं। जैसे ही आपका पैनल जारी हो गया, ठीक है, जब पैनल जारी हो जाता है चयन बोर्ड से, पैनल में ये सारी चीज़ें होती हैं कि कौन सा कैंडिडेट है, इनको कौन सा कॉलेज मिला है, किस विषय पर इनका चयन हुआ, सारी चीज़ें पैनल में होती हैं। तो इसी तरीके से टीजीटी का भी पैनल जारी होगा, पीजीटी का पैनल भी जारी होगा। पैनल से आपको ये पता चल जाता है कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है, ठीक है।
तो जैसे TGT PGT दोनों का पैनल जारी हो जाता है तो ये पैनल वेबसाइट पर आ जाएगा, वेबसाइट से आप लोग चयन बोर्ड की चेक कर पाएंगे। और इसके साथ साथ 10 से 15 दिनों के अंदर जो आपका पैनल होता है वो संबंधित ज़िलों में भेज दिया जाता है ईमेल के द्वारा, या उनको लेटर, ऑफिशियल लेटर भेज दिया जाता है कि जो पैनल है ऑफिशियल साइट पर उपलब्ध है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो सभी ज़िलों में डीआईएस को पत्राचार किया जाता है या ईमेल के माध्यम से, जो कुछ भी चयन बोर्ड करता है। आजकल इलेक्ट्रॉनिक ज़माना है तो ज़्यादातर ईमेल से या फैक्स के माध्यम से सारी चीज़ें भेजी जाती हैं, ठीक है। तो आ, पैनल जारी होने के 10 से 15 दिन के बाद सारे ज़िलों में सूचनाएं पहुंच जाती है। अब आपको करना कि आपको अपने संबंधित ज़िले में जाना, जिस ज़िले में आपका जो चयन हुआ है, जिस भी ज़िले में आपका चयन होना हुआ है वहाँ के डीआईओएस ऑफिस में जाना है, ठीक है। वहाँ के डीआईओएस ऑफिस में जाना है, वहाँ पूछना है क्या सर हमारा टीजीटी भर्ती 2021 का इस विषय का पैनल आ चुका है। अगर पैनल आ चुका होता है और तो वो आगे की ज्वाइनिंग प्रक्रिया आपको बता देंगे कि कैसे कैसे ज्वाइनिंग की जाती है। अगर आप डीआईएस ऑफिस नहीं भी जाते हैं तो आपके घर में जो है डीआईएस की तरफ से एक लेटर जाएगा, और हो सकता है आपके विद्यालय की तरफ से जिस कॉलेज में आपकी ज्वाइनिंग हुई है तो आपके कॉलेज की तरफ से भी एक लेटर जाएगा, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाएगा क्योंकि पहले पैनल जाएगा डीआईएस ऑफिस के बाद, इसके बाद जो वो लिस्ट जाएगी कॉलेज के पास, फिर कॉलेज पत्राचार करेगा या डीआईएस पत्राचार करेगा। आपको थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन जाता ज़रूर लेटर है आपके घर पर। तो चाहें तो आप डीआईएस ऑफिस से पहले संपर्क कर सकते हैं, ज्वाइनिंग प्रक्रिया जल्दी ले सकते हैं, या फिर अगर आपको वेट करना है तो घर पर अपना वेट कर लीजिए, घर पर आपके लेटर जो है वो भेज दिया जाएगा, ठीक है। जैसे घर पर आपके लेटर आ जाता है, आप डीआईएस ऑफिस में जाइए, वहाँ पर जो फॉर्मेलिटीज़ हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको आप लोग जमा करिए। वहाँ पर जो भी एकेडमिक आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, high school, inter, graduation, BEd, PG, या आप जो आपका आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, सारी चीज़ें आपको डीआईएस ऑफिस में जमा करनी पड़ेंगी। हो सकता है दो सेट में जमा करनी पड़े या एक सेट में जमा करनी पड़े, हर जगह अलग अलग नियम होता है, ठीक है। तो वहाँ से आपको जो नियुक्ति पत्र मिल जाएगा डीआईएस ऑफिस से। उस नियुक्ति पत्र को लेकर के आप कॉलेज को जाना है, कॉलेज में फिर आगे अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपको जमा करने हैं वहाँ पर, ठीक है। दो एक सेट में या एक सेट में जो भी कॉलेज की व्यवस्था होती है उस हिसाब से। और जब कॉलेज में जाएंगे तो आपको मैनेजर के पास भी जाना पड़ेगा। मैनेजर क्योंकि ही जहाँ पर जो मेन स्कूल के जो प्रबंधक होते हैं वही सब कुछ होते हैं, सर्वे सर्वा वही होते हैं, तो उनके पास भी जाना पड़ सकता है आपको। वहीं पर भी आपको नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो जाएगी आपकी और आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। आप अपने कॉलेज जाना, सारी प्रक्रिया आपके जो प्रिंसिपल हैं वो बता देंगे खुद ही क्या क्या करना है आपको, उसमें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी से आप लोग परेशान मत होना। सारी प्रक्रिया जैसे आप डीआरएस ऑफिस जाएंगे उसके बाद सारा कुछ डीआरएस ऑफिस में बता देंगे। फिर जब स्कूल पहुंच जाएंगे, कॉलेज पहुंच जाएंगे, वहां पर सारी प्रक्रिया आपको बता दी जाएगी, ठीक है। तो बस आप करते रहिएगा, फॉलो करते रहिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब हम बात कर लेते हैं सैलरी वगैरह को लेकर के। तो मान लीजिए जैसे सपोज करो आपकी जो है वो सपोज करो किसी अभ्यर्थी की ज्वाइनिंग जो है 10 नवंबर 2021 को हो गई, 10 नवंबर किस, ठीक है, किसी की ज्वाइनिंग अभ्यर्थी की हो गई तो 10 तारीख से उसका वेतन बनने लगेगा, ठीक है। वेतन उसको 10 तारीख से ही मिलेगा, ऐसा नहीं है कि वेतन बाद से मिलेगा। जिस दिन ज्वाइनिंग हो गई तो एक साल तक आपका प्रोबेशन पीरियड रहता है, एक साल तक जो नौकरी होगी आपकी अस्थायी होती है, प्रोबेशन पीरियड होता है, टीजीटी में एक साल का होता है, ठीक है। तो एक साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा। प्रोबेशन पीरियड में थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी चाहिए ताकि अच्छे से आपका प्रोबेशन पीरियड निकल जाए। और जैसे एक साल का प्रोबेशन पीरियड निकल जाता है आप स्वतः ही स्थायी हो जाते हैं, चाहे आपको स्थायी करवाएं या ना करवाएं, ऑटोमेटिक आप स्थायी हो जाती हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं वेतन वगैरह को लेकर के। जैसे सपोज करो 10 नवंबर को आपकी ज्वाइनिंग हुई है तो 10 नवंबर से ही आपकी सैलरी बनने लगेगी। लेकिन जो सैलरी बनती है, जो सैलरी आपको मिलेगी तो क्या होता है, पहले आपको इंडिविजुअल सैलरी मिलेगी, पहले आपकी अकेले सैलरी बनेगी, यानी हर कैंडिडेट की अकेले सैलरी बनेगी जो भी उस कॉलेज में ज्वाइन हुआ है। इसके बाद जब पहले सैलरी पास हो जाती है तो आपको बाकी जो स्कूल के टीचर्स होते हैं उन्हीं के साथ ऐड कर दिया जाता है और फिर सबके सामूहिक सैलरी आती है। तो देखिए सैलरी जो पहली बनती है वो डिपेंड करती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर। आपके डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा उसके बाद ही सैलरी जो है वो बनती है पहली। तो <clears throat> डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वैसे तो बेसिकली देखा जाए तो चार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होते हैं, पांच भी हो सकते हैं, जैसे हाई स्कूल का, इंटर का, ग्रेजुएशन का, बीएससी, बीए की, बीए जो कुछ भी किया है, बीएड का, या अगर आपने पीजी किया हुआ तो पीजी का भी होगा, जैसे पीजीटी से जो लोग जाते हैं, ठीक है। तो 10वीं 12वीं का यूपी बोर्ड से होता है या सीबीएसई बोर्ड से होता है, और बीएससी जहाँ से किया उस यूनिवर्सिटी से होगा, बीएड जहाँ से किया उस यूनिवर्सिटी से होगा। आपके स्कूल के तरफ से ये लेटर जो है भेज दिए जाते हैं। और इस बार सुनने में आ रहा था कि जो वेरिफिकेशन है वो डीआईओएस के थ्रू हुआ है, तो हो सकता है डीआईओएस के थ्रू वेरिफिकेशन हो जाए हो जाए आपका, या कॉलेज के थ्रू हो जाए। वैसे हम लोगों का जो हुआ था वो कॉलेज के थ्रू हुआ था। अभी समय समय पर चीज़ें परिवर्तित होती रहती हैं, ठीक है। तो जैसे ही कॉलेज के थ्रू आपका लेटर जाता है वेरिफिकेशन कराने के लिए, तो हर यूनिवर्सिटी की अलग अलग फ़ीस होती है, किसी के तीन सौ रुपये, किसी के पाँच सौ रुपये, इसी तरह बोर्ड की होती है। तो वो फीस हो सकता है आपको ही पे करनी पड़े, क्योंकि कॉलेज वाले आप पर ही छोड़ देंगे कि आपको तो वेतन मिलना है, आप ही भरो इसको सैलरी, मतलब जो फीस होती है, ठीक है। तो जैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका हो जाता है, जैसे वहाँ से लेटर आ जाता है कि इनके जो रिकॉर्ड है पूरा पूरा सही है, तो आपकी सैलरी जो है वो लग जाएगी। कई जगह ऐसा होता है कि चारों डॉक्यूमेंट्स जब कंप्लीट हो जाएंगे, यानी 10वीं के, 12वीं के, बीएससी के और बीएड के, जब चारों कंप्लीट हो जाते हैं तभी सैलरी इशू करते हैं। कहीं कहीं पर तो सिर्फ 10वीं 12वीं के हो जाते हैं तब भी सैलरी इशू कर दी जाती है, वो कॉलेज कॉलेज पर डिपेंड करता है, ठीक है। वैसे तो हम लोगों की बात करूँ तो हम लोगों में तो चारों की जो हो गया था, दसवीं, बारहवीं, बीएससी, बीएड चारों जब हमारा वेरिफिकेशन हो गया तो उसके बाद ही सैलरी हम लोगों की इशू हुई थी। और इस पूरे चक्कर में हमें तीन महीने लगभग लग गए थे, तीन महीने का समय लग गया था। तीन महीने तक कोई सैलरी नहीं मिली, तीन महीने बाद जो सैलरी मिली थी तो वो पूरी सैलरी एक साथ बन करके मिल गई थी हमें, ठीक है। तो जो जिस दिन से आपने ज्वाइन किया होगा उस दिन सर लेकर के वो जब आप होगा तो उस महीने के आखिरी तारीख तक जो है आपको सैलरी बन करके मिल जाएगी, ठीक है। तो आप लोग परेशान ना होना, वो सब कुछ हो जाता है। आप लोग बस आप समझ लीजिए ये ये प्रोसेस होता है। तो I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। और जैसे जैसे आगे आने वाले टाइम पर जो भी अपडेट होगी चैनल के माध्यम से आप लोगों को सारी अपडेट दी जाएगी, ठीक है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो सारी अपडेट आपको मिलती रहेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, सारी अपडेट आपको वहाँ पर भी प्रोवाइड की जाती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।